मैं 21 टाइम्स का चैलेंज करता हूँ। अगर आपने किसी कॉन्सेप्ट को 21 बार बिना देखे रिकॉल कर लिया, बिना देखे, मान लेते कोई एक टॉपिक है, अमीनो एसिड है, अमीनो एसिड के बारे में जितनी इन्फॉर्मेशन है बिना देखे अगर आप उसको रिकॉल कर पा रहे हैं 21 बार, तो वो ज़िंदगी में कभी भी चाहेंगे, जब चाहेंगे तब रिकॉल कर सकते हैं बिना किसी हेल्प के।
Hey guys, welcome to Vedemy Talks episode 4। So इस सेशन में हमारे साथ है वीरेंद्र सर एंड रवीना मैम। चलिए बढ़ते हैं आपके क्वेश्चंस की तरफ। तो इस सबसे पहले हिमानी जी ने पूछा है कि लाइक हम मल्टीपल अटेम्प्ट्स दिया मैंने, हर अटेम्प्ट में क्वेश्चन जो मेरे नंबर है वो दस दस नंबर से बढ़ रहे हैं। अब मुझे लगता है कि मैंने बहुत अपना टाइम वेस्ट कर दिया, बहुत सारा इन्वेस्टमेंट कर दिया, अब मुझे फ्रस्ट्रेशन आ रहा है, तो इससे कैसे उभरें, कैसे मतलब एग्जाम क्रैक करने का क्या फॉर्मूला है?
तो एग्ज़ाम अगर आपके बहुत एफर्ट करने के बाद भी कुछ इम्प्रूवमेंट हो रहा है तो इसका मतलब वही है कि जैसे एक सिंपल इसको मैं एग्जांपल के थ्रू बताऊँ कि मान लेते हैं कि अगर आप किसी टंकी से पानी जो है वो बह रहा है तो उसमें कई सारे छेद हैं या कई जगहों पे तो आपने क्या किया कि एक छेद पे बंद किया लेकिन फिर भी फ्लो अभी बहुत तेज़ बह रहा है। इसका मतलब आपने जो छेद को बंद किया है वो एक्चुअली में कोई छोटा वाला होगा या अनइम्पॉर्टेंट होगा। सिंपल सी बात यह है, जैसे आपके शरीर में कोई दर्द हो रहा है और आपने कोई दवाई खाई लेकिन वो दर्द आराम नहीं हुआ, इसका मतलब यह है कि आपने कोई इनकरेक्ट या सही अप्रोच वाली दवाई नहीं खाई है। तो एग्जैक्टली क्या होता है कि जब भी आपके पास ऐसे इतने एफर्ट के बाद भी अगर इम्प्रूवमेंट बहुत ज़्यादा नहीं है तो जो है आप क्या कर सकते हैं कि अपने उन चीज़ों को पहले आइडेंटिफाई करिए कि इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत कहाँ है। हो सकता है कि आप मेहनत तो कर रहे हो लेकिन रॉन्ग डायरेक्शन में कर रहे हो। सीधी बात है कि अगर आप एक तालाब में जो है कांटा या जाल बिछा के बैठे रहो, मछलियाँ नहीं है, चाहे जितनी कोशिश कर लो मछलियाँ नहीं आएंगी, चाहे कितनी देर बैठे रहो। और पता लगा कि एक जो है तालाब में मछलियाँ, वहाँ पे अगर आप जाल बिछाओगे मछलियाँ आएंगी। या सिंपल अगर आप एक कार से कहीं जा रहे हो और वो रूट जो है वो आपको डेस्टिनेशन तक पहुँचाता नहीं, तो चाहे लंबे चलते चले जाओ नहीं पहुँचोगे। तो ये मेहनत हार्डवर्क के साथ साथ डायरेक्शन का सही होना बहुत ज़रूरी है। तो आप हार्डवर्क में भी जो मुझे समझ में आ रहा है कि आप हार्डवर्क तो कर रहे हो लेकिन आपका डायरेक्शन में भी थोड़ा इधर उधर हो रहा है। उस डायरेक्शन को जानने के लिए पहले पॉइंट आउट योर मिस्टेक्स और उस पर वर्क करो। और वैसे भी जैसा बताया कि 10 नंबर बढ़ रहा है तो it is a significant improvement, but yes और अच्छा करने के लिए आपको, यानी कि आप 10-10 नंबर बढ़ाने के बावजूद भी 3-4 बार में अगर क्वालिफाई नहीं हो पा रहे हो, इसका मतलब आपकी पहली जो परफॉर्मेंस रही होगी बहुत लो थी, वहाँ से आप इंप्रूव तो कर ही रहे हो, लेकिन और अच्छा इंप्रूव करने के लिए पहले आप उन मिस्टेक्स को आइडेंटिफाई करिए, उसके ऊपर काम करिए।
Thanks sir. So next question Raveena ma'am से है, मौली मुखर्जी की तरफ से कि लाइक मैं मॉक टेस्ट दे रहे हैं तो इसमें लाइक 90 टू 100 नंबर्स आ रहे हैं, तो cut off, general cut off जितना नहीं बन पा रहा है, तो कैसे अपने मार्क्स को इंक्रीज करें, कैसे नेगेटिव मार्किंग को रिड्यूस करें?
ओके, तो मतलब बेसिकली आपका क्वेश्चन ये है कि नेगेटिव मार्किंग को कैसे रिड्यूस करें, क्योंकि कई बार होता ये है कि अगर हम नेगेटिव मार्क को हटा दें तो हमारे जो, अ, पूरे टोटल मार्क्स होते हैं वो हंड्रेड से ज़्यादा हो जाते हैं। जब वो हंड्रेड से ज़्यादा हो जाते हैं तो ठीक है, उतने में ऐसा है कि अगर आप जनरल कैटेगरी के हंड्रेड वन टेन अगर आपके मार्क्स हैं तो आप सेफ साइड में हैं। लेकिन जब नेगेटिव मार्किंग होना शुरू होता है तो होता क्या है कि नाइन्टी मार्क्स आए, नाइन्टी फाइव आए, तो उससे हमारा कुछ परसेंटाइल से रुक जाता है। तो आपको करना क्या है, पहले आपको ऐसे क्वेश्चंस को आइडेंटिफाई करना है जिनमें आप हंड्रेड एंड वन परसेंट श्योर हो, जहाँ पर आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं है। और अगर ऐसा कुछ है कि आपके उसने में ही हंड्रेड मार्क्स बन गए हैं तो आपको ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है। अगर आप पा, पार्ट सी की बात करें, फोर मार्क्स के क्वेश्चन की बात करें, तो आप टू टू थ्री क्वेश्चन में रिस्क ले सकते हैं और रिस्क भी आपको कौन सा फिफ्टी परसेंट वाला लेना है। तो इस तरीके से क्या होगा कि आप नेगेटिव मार्किंग से बचेंगे। लेकिन अगर आप ऐसा कर रहे हैं कि आपके हंड्रेड मार्क्स तो सही क्वेश्चन से आपको मिल गया और बाकी का आप टेन टू ट्वेंटी मार्क्स के लिए ऐसे क्वेश्चन को ऑप्ट कर रहे हैं जिसमें आप खुद ही श्योर नहीं है, तो नेगेटिव मार्किंग जो है वो सबसे ज़्यादा बढ़ने का रीज़न यही होता है कि आप कुछ ज़्यादा के चक्कर में ऐसे क्वेश्चंस को ऑप्ट कर लेते हैं जिनमें आप श्योर नहीं हैं। तो आपको ऐसे क्वेश्चन से एकदम दूर रहना है। अगर आपकी हंड्रेड एंड वन टेन मार्क्स भी आ गए हैं जनरल कैटेगरी में तो एटलीस्ट ये पॉसिबिलिटीज़ है कि आपका नेट क्वालिफाई हो जाएगा। तो ज़्यादा के चक्कर में मत रहिए। अगर आप श्योर है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट वाला है तो तो आप ऑप्ट कर सकते हैं, अदरवाइज़ थोड़ा सा अवॉइड करिए ऐसे क्वेश्चंस को ऑप्ट करना जिनमें आप श्योर नहीं हैं। इसी तरीके से जो आपकी नेगेटिव मार्किंग है वो रिड्यूस हो पाएगी। Thank you.
Thank you ma'am. So next question काफ़ी लोगों ने पूछा है, मौसमी राजकुमार, वंदना, मतलब मल्टीपल लोगों ने पूछा है कि प्रिपेयर पार्ट ए को कैसे प्रिपेयर करें वीरेंद्र सर से।
<laughs> जैसे बाकी यूनिट प्रिपेयर करते हैं वैसे पार्ट ए को प्रिपेयर करना पड़ता है, पढ़ के ही करेंगे। उसका कोई ऐसा तो है नहीं कि आप जो है मैं कहूँ कि समंदर में नहा लीजिए या गंगा नहा लीजिए, जो है वो आपका पार्ट ए प्रिपेयर हो जाएगा। तो simple as simple as that you have to study. And ये जो fear of mathematics, fear of aptitude होता है, पहले तो ये अलग कर लो। अगर ये दिमाग में रहेगा कि ये मैथमेटिक्स एप्टीट्यूड है, मैंने कभी पढ़ा नहीं, तो बचपन में मैथमेटिक्स पढ़ी थी और टेंथ तक, टेंथ क्लास तक तो पढ़ी ही है, तो ये सब जो है, ये सब कह सकते हैं कि एक्सक्यूज़ होते हैं कि मैंने ये, ये डिफ़िकल्ट एंड ऑल है, तो ये एक्सक्यूज़ से पहले बाहर निकलो, मेंटल लेवल से पहले उस जो लड़ाई है उससे निकलो कि नहीं मैं कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। दूसरी बात कि पढ़ने के लिए जो है आप जो पी वाई क्यूज़ है, अगर आप सारे के सारे जो अभी लाइफ साइंस में पी वाई क्यूज़ आए हुए हैं पिछले दस बारह सालों में, अगर आप उतना भी सॉल्व करते हो तो आप पाँच सात क्वेश्चन आराम से उन, या सॉल्व करने का मतलब आंसर याद नहीं रखना, हर क्वेश्चन किस अप्रोच से सॉल्व हुआ है वो पता होना चाहिए। अगर इतनी ये चीज़ें आप सीख जाते हो तो ये गारंटी का अगला एग्जाम में जो है पाँच सात क्वेश्चन आप कैप्चर कर जाओगे और सॉल्व भी कर जाओगे। और बेहतर करने के लिए आपको थोड़ा सा जो प्रीवाई क्यू से हट के थोड़े बेसिक कॉन्सेप्ट्स, कैलकुलेशंस, इन सब चीज़ों पे वर्क करेंगे, थोड़ा और बेहतर जो है वो, अ, कह सकते हैं कि अप्रोच से सॉल्व कर सकते हैं। और साथ में सी एस आई आर के कुछ पैटर्न्स भी हैं। पैटर्न्स का मतलब उसमें कुछ जैसे कुछ लॉजिकल हैं, कुछ जो है सीरीज में क्वेश्चंस आते हैं, कुछ क्वेश्चन जो है वो टाइम डिस्टेंस पे आ रहे हैं, कुछ क्वेश्चन जो है वो मिसिंग्स पे आते हैं, कुछ चेन पे आते हैं, कुछ जो, कुछ ज्योमेट्री पे आते हैं। तो ये सब पैटर्न्स है सी एस आई आर का, तो उसको थोड़ा पकड़ेंगे, उन कॉन्सेप्ट्स को पढ़ेंगे तो बेहतर तरीके से जो है पार्ट ए को टैकल कर सकते हैं।
Thank you sir. So next question Raveena ma'am से है सौविक आलम की तरफ से, लाइक कि एग्जाम के जो लास्ट फ्यू वीक्स बचते हैं उसमें रिवीजन कैसे करें, कैसे स्ट्रेस, हेल्थ, कैसे ये सब सारी चीज़ें कैसे एक साथ मैनेज करें।
ओके, तो अगर रही बात रिवीजन की, तो लास्ट वीक का जो रिवीजन होता है वो आप तब कर पाएंगे अगर आपने प्रीवियसली स्टडी करी है और कुछ शॉर्ट्स नोट्स को जो है वो प्रिपेयर करा है। अगर आप ये सोचें कि आपने 4 टू 5 मंथ कुछ ज़्यादा प्रिपरेशन नहीं करी और 1 वीक में आप रिवीजन का सोचें, तो रिवीजन ऐसे नहीं होता है। ऐसा कि सर ने भी काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हैं, तो वो जो रिवीजन और रिकॉलिंग वाली वीडियो थी उसमें आपने देखा कि उसमें होता क्या है कि आपने पहले क्लियरिटी के साथ सारी चीज़ें पढ़ ली हैं और उसके बाद 1 वीक आपको क्या करना है कि उन्हीं शॉर्ट्स नोट्स को और जो आपकी पढ़ी हुई चीज़ें हैं उनको रिवाइज़ करना है, आपको अलग से वहाँ पे कुछ नहीं पढ़ना है। तो जैसे अगर आपने 1 वीक के रिवीजन की बात करी तो अगर आपने 7 टू 8 यूनिट या जितना यूनिट टारगेट करा है तो एटलीस्ट 1 टू 2 वीक जो है उसका टाइम दीजिए और हर एक वीक में उस सारी यूज, यूनिट को रिवाइज़ करिए, लेकिन एक दिन में केवल एक ही यूनिट को रिवाइज़ करना है। तो इस तरीके से 1 टू 2 वीक में आपका रिवीजन इफेक्टिवली हो सकता है। Thank you.
Thank you ma'am. So next question Soni Sharma और लाइक दिव्य पवार का भी है कि लाइक फैमिली डिस्ट्रैक्शन जो होते हैं, फैमिली प्रेशर जो होते हैं, उसको कैसे आंसर हैंडल करें।
सर ये क्वेश्चन हमने लास्ट जो है Vedemy Talk में भी डील किया था कि फैमिली प्रेशर्स को कैसे डील करना चाहिए। तो पहली बात तो ये है कि आप दो तीन चीज़ें इसमें कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने मेंटल लेवल से ये चीज़ निकाल दीजिए कि फैमिली आपका बुरा चाहती है, वो आपका अच्छा चाहती है, और आप उनके जो भी चीज़ें हैं उनके पीछे का एक पॉजिटिव मोटिव देखिए कि वो आपको बुरा नहीं चाहते, आपका अच्छा चाहते हैं, तो उसके पीछे कुछ ना कुछ पॉजिटिव मोटिव है उनका, चाहे वो किसी भी चीज़ के लिए कह रहे हैं, अच्छे के लिए ही कह रहे होंगे आपके लिए, और उन्हें लग रहा होगा कि नहीं कुछ इससे बेहतर होगा तभी वो कह रहे हैं। दूसरी चीज़, अगर आपके बातों को नहीं समझ पा रहे तो ये समझने की कोशिश करिए कि there is a generation gap, और ना कुछ बातें वो आपकी समझ पाएंगे ना आप उनकी समझ पाएंगे। जब आप उनके स्टेज पे होंगे तभी आप उनकी बातों को समझ पाएंगे। इसलिए एक्सेप्ट करिए उनकी भी बातों को और अपनी भी बातों को कि यहाँ पे गैप है और सब कुछ समझ पाना थोड़ा मुश्किल है। तीसरा, जितना हो सके आप शेयरेबल बनिए, मतलब एनर्जी जो एज गैप होता है उस गैप की वजह से आप कई बार हम लेस कम्युनिकेटिव हो जाते हैं और किसी भी पेरेंट से उतना एसोसिएटेड नहीं होते, तो कम से कम दोनों पेरेंट्स में से जिससे भी आप कंफर्टेबल हो, मतलब दोनों का मतलब मदर या फादर में से जिस भी, अगर आप मदर से कंफर्टेबल है तो अच्छी बात है या फादर से, एक से कम से कम अपनी बातें शेयर करना शुरू करिए। Not all the talks but लेकिन हाँ मोस्ट ऑफ द टॉक्स जब भी आप परेशान या करियर से related, so that they can feel comfortable and they can understand your situation and mental, mental level, so that कि वो सपोर्ट भी करेंगे आपको फ्यूचर में। जब आप अपनी कोई चीज़ बताएंगे ही नहीं, उन्हें पता ही नहीं चलेगा कि आप किस दौर से गुजर रहे हैं, तो वो क्या ही आपकी मदद करेंगे। इसलिए बताना शुरू करिए कुछ बातें अपने फैमिली तक, जिससे भी आप क्लोज हो उसे बताइए, भाई से हो, मम्मी से हो, पापा से हो, बताइए, वो आपको समझेंगे और आपकी हेल्प करेंगे। तो बेहतर यह है कि आप इन चीज़ों से जो है अपने फैमिली प्रेशर को थोड़ा डील कर सकते हैं। और last but not the least, मैं बोलता हूँ हमेशा कि आप इग्नोर मारना सीख लीजिए। अगर चाहे रिलेटिव्स का जो कंडीशन आता है कि वो कुछ बोल के चले जाते हैं, अरे ये कर रहे हो, ब्याह नहीं हुआ है, ये सब समथिंग लाइक दैट, तो इसको टैकल करने के लिए क्या करो, इग्नोर मारो, ठीक है। मैं तो यही करता हूँ, पहले भी बहुत लोग कहते थे, अभी भी कहते हैं, तो मैं जो है आराम से कुछ ऐसे शब्दों का उच्चारण हम कर नहीं सकते, लेकिन आप लोग जानते हैं कि कर सकते हैं, तो आप उन उच्चारण जो है मन में बोल सकते हैं। और मैं अक्सर जब मैं रिलेटिव के यहाँ जाता था तो मुझे भी लोग बोलते थे तो मन में ही कहता था, ठीक है पागल है, पागल है, पागल है। तो आप कुछ भी जो भी आपके मन में बोलना है बोल सकते हैं। उस टाइम पे जब आप बोलेंगे कि यार ठीक है सामने वाला बोल के गया, अब मैंने कान को बंद कर रखा है तो मुझे फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। अननेसेसरी टॉक से बचने का सिंपल तरीका है। एक किसी शायर ने बहुत अच्छी बात कही है कि अगर ज़िंदगी जीना है तो कुछ सब्र करके, कुछ सह के और बहुत कुछ नज़रअंदाज करके जीना पड़ता है, तो नज़रअंदाज करना सीखिए।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है रवीना मैम से। अनन्या कश्यप पूछना चाहते हैं कि लाइक मुझे फ्यूचर की बहुत चिंता होती है जिसकी वजह से मैं अपना प्रेजेंट खराब कर रही हूँ, तो फ्यूचर किस ना सोच के हम प्रेजेंट में कैसे ना कैसे प्रेजेंट में प्रिपरेशन को कंटिन्यू करें।
हाँ, तो ये परेशानी बहुत से लोगों की होती है, इवन मेरे साथ भी ये चीज़ कई बार होती है। मेरे जो अच्छे दोस्त हैं वो हमेशा मुझसे ये कहते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा फ्यूचर के बारे में सोचती हूँ। तो आपको इसको कैसे ओवरकम करना है, कहीं ना कहीं हम आज में हैं लेकिन हम सोच क्या रहे हैं कि जो हमारा आने वाला कल है उसमें क्या होगा। जब हम उस आने वाले कल में पहुँचते हैं तो हम आगे के टाइम के बारे में सोचते हैं। तो आप अपने फ्यूचर को बेटर तब बना सकते हैं जब आप प्रेजेंट में, मतलब जैसे आज का कोई दिन है, यहाँ पर आपने कोई टारगेट सेट किया, आप उसको कंप्लीट कर लीजिए। अगर आप आज के टारगेट को कंप्लीट करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है आने वाला जो टाइम रहेगा या आने वाला अपकमिंग डे है उसमें आपके पास एक लिमिटेड काम है। तो इस तरीके से आप करते जाइए। लेकिन अगर केवल आप सोच रहे हैं कि हमें ये करना है, ये करना है, फ्यूचर की टेंशन ले रहे हैं, ये करना है, ऐसे कर, लेकिन अगर आप कर नहीं रहे हैं तो ये टेंशन आपको हमेशा बनी रहेगी। तो ये तो आपको कैसे भी करके करना है कि प्रेजेंट में रहना है, ऑल्दो फ्यूचर के बारे में सोचिए लेकिन उसकी चिंता मत करिए, क्योंकि अगर आप उसकी चिंता करेंगे तो आज का जो आपका टाइम है वो ज़रूर इफेक्ट होगा। Thank you.
Thank you ma'am. So next question है वीरेंद्र सर से। श्रेया पूछना चाहते हैं लाइक कि जब एग्जाम टाइम नियर आता है तो हमारी मेमोराइजिंग स्किल्स बढ़ जाती है, हमें प्रैक्टिसिंग क्वेश्चन अच्छे लगते हैं, मतलब लाइक हमारी एफिशिएंसी बहुत बढ़ जाती है, लेकिन यही चीज़ तीन चार पहले मंथ पहले नहीं होती, तो इसको कैसे पूरे सिक्स मंथ तक कंटिन्यू रखें?
एग्ज़ाम पे टाइम पे एफिशिएंसी बढ़ती है तो कुछ लोगों की घटती भी है। और एक सीधी सी बात यह है ना कि अ, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू बताऊँ कि अगर मैं आपको दौड़ने को बोलूँ कि दौड़ो, ठीक है, तो शायद आपकी मैक्सिमम स्पीड 20 किलोमीटर 30 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से जा सकती है मैक्सिमम, ठीक है, इंसान की दौड़ने की स्पीड आपकी। लेकिन अगर वही आपके पीछे कुत्ता या शेर छोड़ दो तो जो 20 और 30 आपकी मैक्सिमम थी वो 40 से 50 तक भी जा सकती है, क्योंकि जान की बात थी। तो जब हमारे ऊपर प्रेशर होता है किसी चीज़ का या हमें जब पता होता है कि जान की बात होती है, जब if you don't have any plan B, if you know that कि लाइक मुझे करना ही है, नहीं किए तो ज़िंदगी गई, करियर गया, तो उस टाइम पे एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। अगर ये फीलिंग लास्ट टाइम पे आते आते बहुत प्रेशर क्रिएट होता है एग्जाम का कि पता है कि अब दो महीने नहीं किए तो गए, वही चीज़ अगर छः महीने भी फील करो, क्या होता है कि जब हम पहले फील नहीं करते तो हर क्वेश्चन को बहुत लिबर्टी से सॉल्व करते हैं, बहुत कैजुअल सॉल्व करते हैं, पढ़ाई भी कैजुअली करते हैं। लेकिन अगर छः महीने पहले हर दिन आपको ये पता हो, ये फील हो कि आप जो कर रहे हैं वो हर एक दिन का इफेक्ट आपके एग्जाम में रोल प्ले कर रहा है, उतना ही जितना आपका लास्ट डे उतना ही फर्स्ट डे। अगर आपने फर्स्ट डे को भी उतनी वैल्यू देनी शुरू कर दी, फर्स्ट डे ऑफ प्रिपरेशन को भी और लास्ट डे ऑफ प्रिपरेशन को भी, तो आप पूरे छः महीने जो है वो ज़िंदगी की बात याद रहेगी, भाई नहीं किए तो पता लगा CSIR का जो शेर है वो खा जाएगा। तो इसलिए शुरू से दौड़ते रहेंगे, तेज़ दौड़ते रहेंगे और एफिशिएंसी ऑफ ब्रेन अपने आप बढ़ेगा जब आपको ये लगेगा कि नहीं मेरे ऊपर एक प्लान बी का कोई ऑप्शन नहीं है, मुझे करना ही है तो ठीक है।
Thank you sir. So next question Raveena ma'am से है। शिवम जी पूछते हैं कि लाइक कि वो पिछले कुछ दिनों से दिन रात पढ़ रहे हैं, दिन रात मेहनत कर रहे हैं, इनसे उन्हें काफ़ी स्ट्रेस भी हो रहा है, उन्हें कभी कभी लगता है कि जितना वो कर रहे हैं वो बहुत कम है, इनसफिशिएंट है। इस स्ट्रेस से कैसे बाहर आए?
ओके, तो अगर आपको पहले ही ये चीज़ लग रही है कि आपने कम प्रिपरेशन करी है तो स्ट्रेस होना लाज़मी है, क्योंकि आपको ये चीज़ पता है कि आपकी preparation up to the mark नहीं है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको करना क्या है कि जो भी चीज़ आपने पढ़ ली है, अब आपके पास अगर ज़्यादा समय तो रहता नहीं, जैसे आपने मेंशन करा कि वन टू टू वीक, तो इस वीक में आप नई चीज़ें पढ़ने का ट्राई भी मत करिए, लेकिन जो चीज़ आपने पढ़ ली है प्रीवियसली उस चीज़ को अच्छे से रिवाइज़ कर लीजिए, रिकॉल कर लीजिए। क्योंकि अगर हम CSIR, अ, क्वेश्चन पेपर की बात करें, CSIR एग्ज़ाम की बात करें, तो आपको चूज़ तो करना ही है। हर एक सेक्शन में कुछ क्वेश्चंस आते हैं जिनमें से आपको चूज़ करना रहता है, तो आपके पास ये पावर है, आपके पास कहीं ना कहीं ये ऑप्शन है। तो आप ऐसा कर सकते हैं कि अगर आपकी सेवन, अगर आपने फाइव टू सेवन यूनिट ही बस टारगेट करी है, बाकी आप नहीं कर पाए हैं, तो आप उतना ही अच्छे से प्रिपेयर करिए और हो सकता है कि आपका क्वालिफाई भी हो जाए। तो अननेसेसरली स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। ये स्ट्रेस अगर आप कुछ महीने पहले लेते तो थोड़ा पढ़ पाते, लेकिन अभी वन टू टू वीक में प्रिपरेशन हो पाना मुश्किल है। तो रिवाइज और रिकॉल ही करिए, बाकी स्ट्रेस लेने की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है। Thank you.
Thank you ma'am. So next question है सुप्रीतम का। मैं विजय सर से पूछना चाहूँगा लाइक कि एमएससी के बाद उनका दो साल का गैप हो चुका है प्रिपरेशन में, सो ये गैप क्या पीएचडी में मैटर करेगा, पीएचडी एडमिशन में?
नहीं, बहुत ज़्यादा मैटर तो नहीं करता। हाँ, एक आध क्वेश्चन कोई जो है प्रोफेसर आपसे पूछ सकता है, वो भी खासकर इंटरव्यू में, कि आप इस दौरान किए क्या, तो आपके पास उसका जवाब होना चाहिए कि आप उसको वेस्ट नहीं किए थे, मतलब उसमें कुछ आपने सीखा, दैट्स इट। आप उसमें कुछ अल्टरनेटिव चाहे कुछ भी आप बोल सकते हैं कि आप अपीयरेंस या कोई भी ये चीज़ कर रहे थे, वो चीज़ अगर आपने कुछ भी नहीं किया तो कुछ तो पॉजिटिव सोच के रखिए आंसर को कि आपको कैसे उस दो साल के गैप को पॉजिटिव दिखाना है इंटरव्यू में। वही होता है, वो भी हर इंटरव्यू में नहीं पूछा जाएगा, वो किसी किसी इंटरव्यू में पूछा जाता है और किसी प्रोफेसर के मन में आया तो ही पूछेगा, क्योंकि सभी को पता होता है कि हर बच्चे का C S I R M S C के साथ क्लियर नहीं होता। कई लोग साल, डेढ़ साल, दो साल जो है अपीयर कर रहे होते हैं, उसके बाद क्वालिफाई करके वो पी एच डी में आते हैं, और किसी को फाइनेंशियल प्रॉब्लम है तो कोई जॉब करके आता है, और ये नॉर्मल है आज के दिनों में। तो पहले थोड़ा सा इशू होता था, गैप गैप काफ़ी होता था, आपका जो है स्टडी गैप है। मैं आपको बोलूँ तो मेरा जो है बीटेक के बाद एक साल का गैप है, तो उसमें मुझे एज इट इज़ बहुत प्रॉब्लम फेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। मैंने ट्वेल्थ के बाद बीटेक लेने में ही तीन साल का गैप किया था मेडिकल प्रिपरेशन के टाइम पे। तो गैप्स लाइफ में पॉसिबल हैं, होते हैं जब हम फेल होते हैं क्योंकि हमें कोई रास्ता नहीं, नहीं नज़र आता, लेकिन आप उस चीज़ को लेके बैठे रहेंगे तो सबसे ज़्यादा दिक्कत होता है कि आपका कॉन्फिडेंस डाउन होगा। तो don't think about like gap too much, आप इग्नोर करो और उसका एक पॉजिटिव पॉइंट जो है अपने माइंड में रख के चलते रहो।
Thank you sir. So next question Raveena ma'am से पूछना चाहेंगे। ये क्वेश्चन वैसे हमने आगे भी डील किया है, मल्टीपल लोगों ने पूछा है लाइक कि, अ, विजय लक्ष्मी अय्यर, प्राजना, लाइक कि हम अपने एकेडमिक्स या जो लोग एमएससी कर रहे हैं या फिर जो जॉब कर रहे हैं उसके साथ साथ प्रिपरेशन कैसे डील करें।
तो जैसे अगर आप एमएससी कर रहे हैं, मतलब आप स्टडी ही कर रहे हैं, तो उस टाइम तो आप इजीली प्रिपरेशन कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप एमएससी जूलॉजी से कर रहे हैं, बॉटनी से, biochemistry या लाइफ साइंस, जो भी आपका स्पेशलाइजेशन सब्जेक्ट है, तो इसका अगर आप syllabus देखेंगे तो वो आपके CSIR के syllabus के जैसा ही होता है। तो यहाँ पर तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए कि हम एमएससी कर रहे हैं तो हम प्रिपरेशन कैसे करें। एक चीज़ एमएससी के दौरान आपका वो इतना सही समय होता है कि जहाँ पर आपको कहीं ना कहीं स्टडी का ही बस प्रेशर होता है, मतलब आपको एक्सटर्नल जो प्रेशर है, जैसे अगर हम जॉब की बात करें तो जॉब का काम अलग होता है कंपेयर टू स्टडी। तो जब अगर आप जॉब में हैं तो आपके लिए थोड़ा लिमिटेड टाइम मिलता है। जैसे अगर आप 10 से 6 बजे तक अपनी जॉब में हैं तो आपके पास हार्डली 5 टू 4 आवर्स ही रहेंगे स्टडी के लिए। लेकिन अगर आप एमएससी में हैं तो आप अपने कॉलेज में हैं, यूनिवर्सिटीज़ में हैं, तो जो भी आपकी क्लासेस हैं, खाली टाइम है, उसके दौरान ही आप अपनी प्रिपरेशन को कर सकते हैं। तो वो तो एक अच्छा टाइम है। और रही बात जॉब वालों की, तो जॉब वालों को तो थोड़ा सा एफर्ट डालना ही पड़ता है, क्योंकि उनका जो काम है और स्टडी है दो अलग-अलग टास्क हैं, तो हर एक दिन आपको उन दोनों टास्क को मैनेज करना है और करना है। तो बस ये है कि 4 टू 5 आवर्स जो भी आपको मिल रहे हैं तो उस टाइम को वेस्ट ना करके उस टाइम को प्रॉपर यूटिलाइज करिए और अपनी प्रिपरेशन करिए। और प्रिपरेशन भी आपकी थोड़ी स्मार्ट वे में होनी चाहिए कि आप ऐसा नहीं कि सेल्फ स्टडी के लिए बैठ जाएं। कोशिश करिए कि अगर कहीं से आपको नोट्स मिल रहे हैं, कोई ऑनलाइन या ऑफलाइन कोचिंग प्लेटफॉर्म है, तो उसको थोड़ा सा ज्वाइन करिए, जिससे आपका जो टाइम है, जैसे मटेरियल को निकालने में जो आपका टाइम लगता है, स्टैंडर्ड बुक पढ़ने में जो टाइम लगता है, वो थोड़ा सा कंसाइज हो और आपकी जो प्रिपरेशन है वो इफेक्टिव वे में हो पाए। Thank you.
Thank you ma'am. So next question Pooja Singh का है, वीरेंद्र सर से पूछना चाहूँगा कि लाइक कि उनका एक क्वेश्चन है कि लाइक फैमिली से बहुत प्रेशर आ रहा है कि इस फील्ड में जॉब्स नहीं है, अगर आप पीएचडी कर लोगे तो उसके बाद क्या गारंटी है कि जॉब्स भी मिलेगी, आप फील्ड स्विच कर लो, लेकिन वो बोलना चाहती हूँ मैं इसी फील्ड में रहना चाहती हूँ, उसके इसको कैसे डील करें?
पॉजिटिव पॉइंट्स गिनाइए, बहुत सारे लोग इस फील्ड में हैं और अगर जॉब नहीं होता तो लोग कर क्यों रहे, और किसी भी फील्ड में गारंटी नहीं होती। सीएस का बंदा भी आज बीटेक न जाने कितने करके बैठे, तो कभी-कभी जो होता है कि किसी फील्ड में अगर सीट्स कम है और लोग ज़्यादा हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि थोड़ा सा जो है इशू रहता है उस चीज़ में। उसके अलावा जो है इंडिया का थोड़ा सा एक कल्चर है कि इस एजुकेशन सिस्टम में उतनी फोकस नहीं करते, खासकर रिसर्च को लेते हुए। बट येस, धीरे धीरे चीज़ें इंप्रूव हो रही, स्टार्टअप की चीज़ें इंप्रूव हो रही है बहुत सारे। अगर मैं आपको जनरल सेंस में गिनाना चाहूँ तो आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। पहला तो अगर आप पीएचडी नहीं भी कर पाते, अगर CSIR कर रहे हैं तो पीएचडी के बाद आप असिस्टेंट प्रोफेसर या कहीं पे नौकरी करेंगे, वो एक बेहतर जो है रेपुटेटेड कह सकते हैं पोजीशन से। उसके अलावा अगर आप नेट कर लिए, लाइफ साइंस लेक्चररशिप कर लिए, तो भी कई कॉलेजेस में पढ़ा सकते हैं। उसके साथ आप प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस को सेलेक्ट कर सकते हैं, जो कि आजकल बहुत लोग कर रहे हैं। यूट्यूब एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप खुद पढ़ा सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस कई सारे जो है आर एन डीज होते हैं कई प्राइवेट फर्म्स में। बायोकॉन से, बायोकॉन तो ऑल्दो पी एच डी के कैंडिडेट्स को लेता है, लेकिन और भी जितने भी मेडिकल या बायोटेक्नोलॉजी फील्ड के जो है कंपनीज है उनमें जॉब निकलते रहते हैं। Apart from that sales and marketing में जैसे कि नेस्ले है, बहुत सारी कंपनीज है जो मार्केटिंग, फूड इंस्पेक्टर, इन सब तरीके से जो है कई पोजीशंस को जो हायर करता है। साथ में कई सारे गवर्नमेंट पोस्ट निकलते हैं बिहार में, यूपी में, जो कि टीचिंग और साथ साथ जो है फूड, ड्रग, इन सब रिलेटेड होते हैं, वो भर सकते हैं। पेटेंट रिलेटेड जॉब्स होते हैं, वो कर सकते हैं। इसके अलावा lots of opportunities are there. ऐसा नहीं कि कोई जॉब नहीं है, लेकिन ये याद रहे बैठे बैठे किसी भी फील्ड में कोई जॉब नहीं मिलती। अगर आईएएस भी बनना होता तो उसे पता है कि उससे कितने जो है रातें जागी हैं, कितने जो है अपने हड्डियों को गलाया है। हर कोई इंसान हर फील्ड में कुछ पाने के लिए कुछ तो मेहनत करनी पड़ेगी। और आपको आजकल पता है हर फील्ड में स्ट्रगल है। You have to be different, you have to be unique. उसके लिए आप एफर्ट, एफर्ट पुट करोगे तो ये फील्ड भी अच्छा है।
Thanks sir. So next question Janvi का है, मैं रवीना मैम से पूछना चाहूँगा लाइक कि वो डेली क्लासेस को रिवाइज नहीं कर पाते, इससे बर्डन बढ़ता जाता है, प्रेशर बढ़ता जाता है, उस चीज़ को कैसे मेंटेन?
देखिए, रिवाइज़ करना और देखना एक अलग चीज़ है। जैसे हर एक दिन वो है कि 3 से 4 क्लासेस आपकी हो रही हैं, तो उन क्लासेस को आपको देखना ही पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है कि आपको एक वीक में केवल एक डे का ही हॉलीडे मिल रहा है, स्पेशली संडे। तो अगर आप ये सोचें कि मैं केवल 2 ही क्लासेस एक दिन में देखूँ और फिर उसके बाद बाकी की क्लासेस छोड़ देते हैं, तो उसी से बर्डन बनता है। आपको थोड़ा-सा जो है अपनी एफिशिएंसी बढ़ानी पड़ेगी और आप कोशिश करिए कि एटलीस्ट एक दिन में आप 4 क्लासेस तो देख ही लें। अब आप इस क्लासेस को अच्छे से देखिए, ऐसा भी नहीं कि बस आप सुन रहे हैं और आपको चीज़ें नहीं समझ में आई, तो इससे क्या होता है कि हमें दोबारा देखना पड़ जाएगा और दोबारा देखने की पॉसिबिलिटीज़ मतलब बहुत कम है, उसमें और ज़्यादा टाइम जाएगा। तो क्लासेस देखिए, और अगर ऐसा है कि नहीं देख पा रहे हैं तो आपको अपनी एफिशिएंसी डेफिनेटली इंक्रीज़ करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप कम कम क्लासेस देखेंगे तो एट द लास्ट आप पे बहुत बर्डन आएगा, फिर स्ट्रेस जनरेट होता है, फिर हम नहीं कर पाते चीज़ों को। तो बिल्कुल आपको 3 से 4 क्लासेस ही देखनी है। इसका दूसरा रास्ता मैं बिल्कुल आपसे नहीं कहूँगी कि आप ये देखिए या 2 देखिए, तो थोड़ा सा एफिशिएंसी बढ़ाइए जिससे बाद में आप चीज़ों को अच्छे से प्रिपेयर कर पाएँ और खाली आपके पास इतना टाइम रहे कि आपको रिविज़न करना है और रिकॉलिंग करना है, बाकी जो मेन क्लासेस हैं उनका प्रेशर नहीं रहेगा। पास में।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन प्रतीक्षा जी का है कि लाइक वो कई साल से प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनका क्लियर नहीं हो रहा है और लेकिन उनके जूनियर से क्लियर हो जा रहा है, वो पीएचडी में एडमिशन ले रहे हैं, कई लोग जॉब करके अच्छी सैलरी पा रहे हैं, कई लोग फॉरेन चले जा रहे हैं, तो देख के बहुत बुरा लगता है और प्रिपरेशन में डिमोटिवेशन फील होता है, तो इसको कैसे डील करें?
पहली बात तो sir, social media is not the, कह सकते हैं ट्रू पिक्चर ऑफ एनीवन। वो सोशल मीडिया पे हर कोई जितना भी जो अच्छा दिखने की कोशिश करता है, इंटरनली वो उतना ही डिमोरलाइज्ड और उतना ही डिप्रेस्ड होता है, क्योंकि हमें कहीं ना कहीं हैप्पीनेस ढूंढनी होती है और हम सोशल मीडिया को जो है अपने कुछ हैप्पी पिक्चर्स लेके अपलोड कर देते हैं और internally we are like sad, we are depressed. ये कंडीशंस मोस्टली लोगों के साथ होता है। ये ध्यान रहे कि जो सोशल मीडिया पे दिख रहा है वो सच नहीं है। पहली बात तो ये है कि अगर आप किसी के चीज़ों से खुश रहते हैं, आप इंटरनली किसी से फ़ोन करके बात करो तो उससे पूछोगे ज़िंदगी कैसी चल रही है, तो ही और शी will like कि अरे यार वही तो सभी के साथ है। तो सभी की ज़िंदगी एक ही जैसी होती है। बट हाँ, लेकिन अगर करियर वाइज बात करें तो आपको थोड़ा सा ये देखना पड़ेगा कि आखिर जो है जूनियर्स या कोई भी लोग क्वालिफाई क्यों कर रहा है और आप क्यों नहीं कर पा रहे। You have to identify that कि कई बार क्या होता है ना कि अगर आप एक कील को दीवार में फिक्स करना हो और आप कील के जो नुकीले पोर्शन को आगे के साइड रख रहे हो और चौड़े पोर्शन को दीवार के साइड रख के कितनी भी हथौड़े मार लो, दीवार कील फिक्स ही नहीं होगी। और हो सकता है गलती आप कर रहे हो, डायरेक्शन ही आपका गलत है, सामने वाला जो आपका जूनियर हो या कोई और हो वो सही पोजीशन में कील को रख के दीवार में फिक्स करके निकल जा रहा है। तो आपके जो वार है, आपके जो हथौड़े का वार है वो सही लग रहा है कि नहीं लग रहा है, कील के पोजीशन पे भी डिपेंड करता है। तो आप जो मेहनत कर रहे हो पहले उसको चेक करो कि सही डायरेक्शन में है, सही अप्रोच में है या नहीं है, इवेल्युएट करो खुद को। और साथ में आप ऐसे जेलस या ऐसे बुरे फील की जगह जो थोड़ा अच्छा कामयाब हो रहा है, आप उससे बात करो कि आप ऐसा क्या कर रहे हो या आपके क्या मेंटल स्टेट है, आपका एटीट्यूड क्या है। और इन सब में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है आपका पॉजिटिव अट्रैक्शन। अगर आप अच्छा सोचते हैं तो लाइफ में आपकी अच्छी चीज़ें होती हैं। कई बार हम जब नेगेटिव चीज़ें हो रही होती तो हम इतना ज़्यादा नेगेटिव खुद के लिए सोचने लग जाते हैं तो हमारे इर्द गिर्द नेगेटिव चीज़ें अट्रैक्ट होती है। और मैं हमेशा एक चीज़ बोलता हूँ, दुनिया से चाहे कितना भी नेगेटिव बोल लूँ, खुद से कैसा बोल रहे हैं वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आप इंटरनली इनर सेल्फ से, अपने सोल से अपने लिए नेगेटिव बोल रहे हो तो पॉजिटिव करवाना उससे बहुत मुश्किल है। इसीलिए कम से कम कि खुद को अच्छा बोलना सीखिए, धीरे-धीरे चीज़ें जो है बदलेंगी और नेगेटिव को हाईलाइट करके उस पर वर्क करिए। Thank you.
नेक्स्ट क्वेश्चन दीपशिखा दीपशिखा जी पूछना चाहते हैं कि, कि मुझे लगता है कि मैं बहुत टैलेंटेड हूँ, मुझे सब कुछ समझ में आता है, और पर कभी-कभी लग, दूसरे लोग को देखते वो मुझसे अच्छा कर रहे हो, मुझसे ज़्यादा टैलेंटेड है, उसको देख के मुझे बहुत लो कॉन्फिडेंस फील होता है, तो इससे कैसे उबरें?
नहीं तो अगर सब लोग आपको कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं कि आप टैलेंटेड हैं, तो ये अच्छी बात है। तो ये भी एक ट्रू बात है कि ऐसा नहीं हो सकता कि आप ही सबसे ज़्यादा टैलेंटेड हो। कुछ लोग ज़रूर ऐसे होंगे जो आपसे ज़्यादा टैलेंटेड होंगे और उन लोगों से भी ज़्यादा टैलेंटेड कोई लोग हो सकते हैं। तो अगर आपको लग रहा है कि कोई बच्चे आपसे ज़्यादा बेटर कर रहे हैं, तो आपको उनकी उन सारी जो पॉजिटिव चीज़ें हैं उनको ग्रैब करना है। आपको ये नहीं सोचना है कि ये हमारे जैसे कंपटीशन तो नो डाउट आता ही है थोड़ा-सा मन में, लेकिन हमें उस चीज़ को ऐसे नहीं कि अवॉइड करना है, हमें कुछ ना कुछ उन चीज़ों से सीखना है कि हाँ भाई अगर ये अच्छा कर रहा है तो किस सिचुएशन में अच्छा कर रहा है, किस डायरेक्शन में कर रहा है, तो हम उस अपने उस डायरेक्शन को चूज़ कर सकते हैं और हम अपने आप को बेटर बना सकते हैं। तो ये तो मुझे नहीं लगता कि माइंड में चीज़ें आनी चाहिए कि कोई हमसे बेटर है। अगर वो आपसे बेटर है तो इसका मतलब ये है कि अच्छा है, और वो कहीं ना कहीं उस लेवल का आपका कंपटीशन है, आप एक हायर लेवल के कंपटीशन को सेट कर सकते हैं अपने सामने और उससे अच्छा कर सकते हैं। तो ये तो आपके लिए एक पॉजिटिव ही चीज़ है कि आपके जो इर्द गिर्द लोग हैं वो आपसे ज़्यादा अच्छा कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप अपने ही ग्रुप में सबसे अच्छे हैं तो आप ये मान के चलिए आप उससे ज़्यादा अच्छा फिर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमारे माइंड में यही रहता है कि हाँ भाई अब हम सबसे टॉप पे हैं और ये जो है ये सबसे बेस्ट है। लेकिन अगर आसपास ऐसे लोग हैं जो अच्छा कर रहे हैं तो आप बिल्कुल उनको देख के और अच्छा कर सकते हैं।
मैं इसमें एक चीज़ और ऐड ऑन करना चाहूँगा कि ये कई सारे एक बहुत ही फेमस प्रोफेसर हैं दिव्यकीर्ति सर, वो हमेशा एक चीज़ कहते हैं कि दुनिया में आप किसी भी स्टेज पे, किस लाइफ में किसी भी लेवल पे, चाहे आपको लगे चाहे जितने भी बेहतर आप हो, को कुछ लोग आपसे आगे हमेशा रहेंगे और कुछ लोग आपसे पीछे भी रहेंगे। आप कुछ भी कर लीजिए, साम दाम दंड भेद कुछ अप्लाई कर लीजिए, चाहे कितने भी बेस्ट हो जाए, लेकिन कुछ लोग उससे भी बेहतर रहेंगे और कुछ लोग उससे कम रहेंगे। तो ये एक्सपेक्टेशन ऑफ परफेक्शन हटा दीजिए कि मुझे परफेक्ट होना है, मुझे कल से बेहतर होना है, ये एटीट्यूड रखिए। तो कल से जब आप अपने प्रीवियस वर्जन से बेहतर होते रहेंगे तो एक दिन अपने ही बेस्ट वर्जन में जाएंगे, दूसरे से कंपटीशन नहीं रखिए तो बेहतर रहेगा।
Thank you sir. So next question है मतलब आदर्श शर्मा का, लाइक रवीना से पूछना चाहूँगा कि रिकॉलिंग में जितना टाइम लगता है, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है कभी कभी, सो रिकॉलिंग के टाइम को कैसे कम करें? जितना मैं एक्सपेक्ट करता हूँ उससे ज़्यादा टाइम लग जाता है।
ओके। तो देखिए रिकॉलिंग में ज़्यादा टाइम लगने का सबसे बड़ा रीज़न ये है कि आपको सारी चीज़ें आपके माइंड में नहीं हैं। ऐसे अगर आप एनिमल फिजियोलॉजी पढ़ रहे हैं, अगर आपने नर्वस सिस्टम हमने सबसे पहले पिकअप करा, आपने उसको बहुत अच्छे से नहीं पढ़ा है, तो ऑब्वियसली जब आप उसको रिवाइज़ करेंगे, रिकॉल करेंगे, तो बार-बार अपने नोट्स को देखेंगे, तो टाइम जो है आपका वहीं पर जाता है। तो आपको करना क्या है, जब इनिशियली आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप सारी चीज़ को कंसेप्ट वाइज और एग्जाम्पल के थ्रू याद रखिए। अगर आप उसको एग्जाम्पल के थ्रू याद रखेंगे तो रिकॉलिंग के टाइम बस आपको उन एग्जाम्पल को या जो मेन पॉइंट है उनको तुरंत ही रिवाइज कर लेना है। तो यही एक रास्ता है कि अगर आपने चीज़ों को क्लियर पढ़ा है, आपके कंसेप्ट पूरे बेसिक तरीके से क्लियर है, तो आपको रिकॉलिंग में टाइम नहीं लगेगा। लेकिन वहीं पर अगर आपने अच्छे से पढ़ाई नहीं करी है, आपको बहुत सारे कन्फ्यूजन्स हैं, आपने कुछ कंसेप्ट छोड़ दिए, कुछ पढ़ लिए, इनकम्प्लीट कंसेप्ट पढ़े हैं, तो आप ये मान के चलिए कि रिवीजन या रिकॉलिंग कभी प्रॉपर वे में नहीं होगा। वो पहला टारगेट ये है कि चीज़ों को अच्छे से पढ़िए और जब एक बार आप अच्छे से पढ़ लेंगे तो आप खुद देखेंगे कि आप इजीली और कम टाइम में इफेक्टिव रिकॉलिंग या रिवीजन कर पाएंगे। Thank you.
Thank you ma'am. So next question, question Chandrakanta Soni ji पूछना चाहते हैं, ऐसी क्या स्ट्रेटजी है जिससे कि जो मैं जितना पढ़ूं वो मुझे सब याद हो जाए, मुझसे कोई भूलूं ही नहीं।
ऐसी कोई इसको, अ, एक बीमारी बोलते हैं जिसमें आपको सब कुछ याद रहता है और सब कुछ अगर याद होने लगेगा तो आप पागल हो जाएंगे। ठीक है, दिस इज हमारा जैसे होता है ना कि अगर सब कुछ जो खाते वो पेट में रहने लगेगा तो पेट सड़ जाएगा, वैसे सब कुछ जो आप बेसिक तौर पे एक, एक, वो, अ, गेन करते ब्रेन में, अगर वो सब कुछ आपके कॉन्शियस माइंड में रहने लगा तो वो जो है पूरा का पूरा जो है ब्रेन कॉन्शियस माइंड एकदम पागल हो जाएगा, वो नहीं कर पाएगा। तो हमारे ब्रेन के तीन पोर्शंस होते हैं, conscious, subconscious and unconscious mind. तो मोस्ट ऑफ द चीज़ें जो होती हैं वो कॉन्शियस से सबकॉन्शियस में और वहाँ से फिर अनकॉन्शियस में चली जाती हैं। तो ब्रेन में सब कुछ रहता है और कन-, एक टाइम पे सब कुछ याद नहीं रहता, जब चाहे तब उसको निकालने की कला को रिकॉलिंग बोलते हैं। तो दिमाग में हर वक्त याद रहना ये तभी पॉसिबल है जब आप रिकॉलिंग करिए। एक चीज़ को अगर आपने, मैं लिटरली बोलूँ तो 21 दिन का चैलेंज आता है कोई भी चीज़ का, मैं 21 टाइम्स का चैलेंज करता हूँ। अगर आपने किसी कॉन्सेप्ट को 21 बार बिना देखे रिकॉल कर लिया, बिना देखे, मान लेते कोई एक टॉपिक है, अमीनो एसिड है, अमीनो एसिड के बारे में जितनी इन्फॉर्मेशन है बिना देखे अगर आप उसको रिकॉल कर पा रहे हैं 21 बार, तो वो जिंदगी में कभी भी चाहेंगे, जब चाहेंगे तब रिकॉल कर सकते हैं बिना किसी हेल्प के। तो ट्राई इट, शायद ये आपकी मेमोरी को और बूस्ट करे।
Thank you sir. So इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन रवीना मैम से रीवा और सहिस्ता जी पूछना चाहते हैं कि लाइक कि मैं कोई टॉपिक पढ़ती हूँ, बार बार पढ़ने से उसमें बोरियत आने लगती है, तो रिवीजन में वो दोबारा पढ़ने मन नहीं करता, या फिर कोई नया टॉपिक है वो बोरी बोरियत लगती है उसमें पढ़ने में, तो उसको कैसे बोले?
नहीं, देखिए, बार-बार पढ़ने में अब ये डिपेंड करता है कि आपकी प्रिपरेशन कैसी है। अगर आपने उस टॉपिक को अच्छे से पढ़ लिया है, आप पे उसमें सारी चीज़ें आ रही हैं, उससे जो क्वेश्चन है आप सॉल्व कर रहे हैं, तो उसको बार-बार पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि आपने एक बार उसको पढ़ लिया और आप उसके क्वेश्चन भी सॉल्व कर पा रहे हैं। और रही बात नए टॉपिक्स की, तो जैसा कि मैंने प्रीवियस एपिसोड में भी एक चीज़ ये कही थी कि बहुत से टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो हमें हार्ड लगते हैं, तो उसके लिए आपको करना क्या है कि एक ऐसा टाइम देखिए, जैसे ही हर डे में आप सुबह से पढ़ने के लिए बैठ रहे हैं, तो जैसे ही आप सो के उठे, आपने अपनी जो डेली एक्टिविटीज़ हैं उनको कंप्लीट किया और इनिशियली डे के इनिशिएशन में आप ऐसे टॉपिक पे पिकअप करिए जो थोड़े से हार्डर हैं।
तो उनको आप इजीली पढ़ लेंगे क्योंकि अभी तक सैचुरेशन नहीं है दिमाग में। लेकिन अगर आप ये सोचें कि शाम को मैं पूरा काम करने के बाद उसको पढ़ने बैठूंगा, बैठूंगी, तो उससे होगा क्या कि सैचुरेशन आ जाता है, तो आप उस टॉपिक को समझ ही नहीं पाते। और जो टॉपिक्स ऐसे हैं कि आपने अच्छे से प्रिपेयर कर रहे हैं, आपके लिए याद है, रिवाइज कर पा रहे हैं, रिकॉल कर पा रहे हैं, तो उनको बार-बार पढ़ेंगे तो ऑब्वियस है बोरियत होगी, तो उनको बार-बार पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। Thank you.
Thank you ma'am.
सो, जैसा कि ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा एंड मैं उम्मीद करता हूँ कि इस सेशन में मैंने सारे स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस लिए थे और इससे पहले भी स्टूडेंट्स के क्वेश्चन जैसे थे, लेकिन अगर आप भी चाहते हैं कि आपका नाम है और आपका क्वेश्चन आए और अगले वीडियो में हम डील करें तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपने क्वेश्चन को टाइप कर दो धड़ाधड़, जिसको जो चाहिए वो डाउट्स अगर देख लिया। देखो ये नहीं कि मुझे हर बंदे को हर वीडियो में नया वही क्वेश्चन अगर जो पहले हो चुका होगा वो तो नहीं लिया जाएगा। आपको प्रीवियसली जो ये Vedemy टॉक्स चल रहे हैं वो आप देखते रहिए, सारे क्वेश्चंस आपको ऑलरेडी सॉल्व हो जाएंगे, लेकिन उससे नया कोई क्वेश्चन राइज होता है तो फटाफट कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए और हम अगले सेशन में जो है इसके क्वेश्चंस को लेंगे और फटाफट उसको सॉल्व करेंगे और हमारे साथ जो है और भी एजुकेटर्स जुड़ सकते हैं। तो फिलहाल के लिए thank you so much for watching this session. अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much once again. Vedemy educating India.
Educating India.
India.